So hello guys, welcome back to my channel. और आज के वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे एग्जाम में आए हुए ऐसे प्रीवियस एग्जाम क्वेश्चंस जो आने वाले रेलवे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो आज हम ऐसे टोटल 50 क्वेश्चन देखेंगे जो इंपॉर्टेंट है। सो, सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको अच्छी तरह से याद में रख लेना है क्योंकि आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का जीके होने वाला है। और मेरे आंसर देने से पहले अपना एक आंसर टिक कर ले और अंत में मुझे बताए कि कितने आंसर आपके सही हुए थे, ताकि यहीं पर प्रैक्टिस हो जाए कि आपकी पेपर की तैयारी कैसी चल रही है। सो, सबसे पहला प्रश्न है, टैगोर संस्कृति और सभ्यता केंद्र कहाँ स्थित है? सो, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शिमला में। टैगोर संस्कृति और सभ्यता केंद्र स्थित है शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 22 मई को हर साल विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूटोपिया का लेखक कौन था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Thomas More Utopia का लेखक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोबोस और डिमोस नामक उपग्रह किस ग्रह के हैं? सो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मंगल ग्रह के हैं। फोबोस और डिमोस नामक जो उपग्रह है वो मंगल ग्रह के उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपाला किस अफ्रीकी देश की राजधानी है? सो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए युगांडा देश की राजधानी है कंपाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, कविराज की उपाधि किसने धारण की? इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त ने कविराज की उपाधि धारण की। नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगजेब किस वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वीणा। औरंगजेब वीणा वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलंकी वंश की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी अनहिलवाड़। अनहिलवाड़ में सोलंकी राजवंश की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण क्या है? सो इसका सही जवाब है option number B germanium semiconductor का एक उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है?
सो इसका राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चुंबकीय तरंग। चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है एमआरआई मशीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉली स्मैश सर्विस शब्द किस खेल से संबंधित है? सो, इसका सही जवाब हो जाएगा option number B, lawn tennis से संबंधित है वॉली स्मैश सर्विस शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1893 में गणेश महोत्सव किसने शुरू किया? सो, इसका सही जवाब है option number C, Lokmanya Tilak ने शुरू किया था गणेश महोत्सव 1893 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है? सो, इसका राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ईसाई धर्म विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घुमुरा नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? सो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा राज्य का लोक नृत्य है घुमुरा नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक कौन सा था? सो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, methyl isocyanate. Methyl isocyanate उत्तरदायी था भोपाल गैस त्रासदी कांड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिटलर ने पोलैंड से किस स्थान की मांग की थी? सो, इसका राइट जवाब हो जाएगा option number C, Danzig. Danzig की मांग की थी हिटलर ने पोलैंड से डेंजिग नामक स्थान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स किस देश का निवासी था? सो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जर्मनी का। कार्ल मार्क्स जर्मनी देश का निवासी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोग संक्रमण है? तो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर ए, मलेरिया रोग जो है वो संक्रमण वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में अन्नपूर्णा दूध योजना कब शुरू की गई थी? तो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 2 जुलाई 2018 को। 2 जुलाई 2018 को राजस्थान में अन्नपूर्णा दूध योजना शुरू की गई थी। Next question, Sultan Azlan Shah cup किस खेल से संबंधित है? सो इसका राइट जवाब हो जाएगा option number B, hockey. Hockey खेल से संबंधित है Sultan Azlan Shah cup. Next question, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है?
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 25 जनवरी को हम हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंडी स्टॉर्म किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? सो, इसका राइट जवाब हो जाएगा option number C Sandeep Patil. Sandy Storm Sandeep Patil cricketer की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित है? सो, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्रिकेट खेल से संबंधित है agriculture shot. Next question, Munda राजा की संख्या किसे दी गई है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी जयपाल सिंह को दी गई है मुंडा राजा की संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में हर साल संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान सभा ने संविधान को अंगीकृत किया था, इसलिए 26 नवंबर को हर साल संविधान दिवस मनाया जाता है। फिर उसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B plotter. Plotter एक इनपुट डिवाइस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? सो, इसका राइट जवाब हो जाएगा option number C Titan. Titan जो है वो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती है? सो, इसका राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बुध ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ग्रह का अपना कोई उपग्रह नहीं है? सो, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बुध ग्रह। बुध ग्रह का कोई भी अपना उपग्रह नहीं है। हमारे सौरमंडल में टोटल आठ ग्रह है और आठ ग्रह में से बुध ग्रह और शुक्र ग्रह ये दो ऐसे ग्रह हैं जिनका कोई भी उपग्रह नहीं है। सो ये इस पॉइंट को याद में रखने का, क्योंकि ये अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है पेपर में। सो याद रखने का तरीका यही है कि बुध ग्रह और शुक्र ग्रह, बाद में फिर कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कैसे भी, बस ये दो पॉइंट को याद में रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन कहाँ संचित होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यकृत में। मानव शरीर में विटामिन यकृत में संचित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है?
तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एस्कॉर्बिक अम्ल। एस्कॉर्बिक अम्ल कहा जाता है, विटामिन सी का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस त्यौहार को फगुआ के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, होली के त्यौहार को फगुआ के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीपावली हिंदू कैलेंडर के किस महीने में मनाई जाती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डी, कार्तिक महीने में। कार्तिक महीने में मनाई जाती है हिलू हिंदू कैलेंडर के हिसाब से दिवाली का त्यौहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल में मलयालम नववर्ष को क्या कहा जाता है? सो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, विशु। केरल में मलयालम नववर्ष को विशु कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय परमाणु कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? सो इसका सही जवाब है option number A, Homi Jehangir Bhabha को कहा जाता है परमाणु कार्यक्रम का जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद को खत्म करने के लिए नोबेल शांति पुरस्कार किसे मिला था? इसका सही जवाब है option number A, Nelson Mandela को मिला था दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद को खत्म करने के लिए नोबेल शांति पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तिब्बत का पठार है विश्व का सबसे ऊंचा पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में इसरो का मुख्यालय है? तो इसका राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बेंगलुरु में। बेंगलुरु कहा जाता है इसे। सो बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय स्थित है। इसरो यानी Indian Space Research Organisation, Indian Space Research Organisation, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को कहाँ से लॉन्च किया गया था? सो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सोवियत संघ से। सोवियत संघ से लॉन्च किया गया था भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह का क्या नाम था? सो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, आर्यभट्ट। अंतरिक्ष में प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम था आर्यभट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुंग चोलम किस राज्य का लोक नृत्य है?
तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मणिपुर का है। पुंगचोलम मणिपुर राज्य का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में नटंजलि उत्सव मनाया जाता है? तो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु राज्य में नटंजलि उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को land of the midnight sun भी कहा जाता है? सो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर डी, नॉर्वे को। नॉर्वे देश को लैंड ऑफ मिडनाइट सन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पर्वत को विश्व की छत के रूप में जाना जाता है? सो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, पामीर पर्वत को विश्व के छत के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है? सो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर सी, स्विट्जरलैंड देश को यूरोप के खेल के मैदान के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरमूडा ट्रायंगल क्षेत्र किस महासागर में स्थित है? तो इसका सही जवाब है option number A, Atlantic. Atlantic महासागर में स्थित है बरमूडा ट्रायंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने 1886 में अमेरिका को स्टैचू ऑफ लिबर्टी उपहार में दी थी? तो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर ए, फ्रांस ने। फ्रांस देश ने अमेरिका को स्टैचू ऑफ लिबर्टी उपहार में दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में बिना मरुस्थल वाला एकमात्र महाद्वीप कौन सा है? तो इसका राइट जवाब है option number D, Europe. Europe विश्व में बिना मरुस्थल वाला एकमात्र महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप को, यूरोप का, यूरोप का युद्ध क्षेत्र किस देश को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बेल्जियम को। बेल्जियम को यूरोप का युद्ध क्षेत्र भी का देश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य अकादमी मुख्यालय भारत के किस शहर में स्थित है? सो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली में स्थित है साहित्य अकादमी मुख्यालय। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हमने ऐसे 50 क्वेश्चन देखे जो इंपॉर्टेंट थे रेलवे एग्जाम के लिए। तो ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चंस के आंसर को अच्छी तरह से याद में रख लेना है। सो मिलता हूँ ऐसे ही और नए जीके के साथ, ऐसे ही प्रीवियस एग्जाम क्वेश्चंस के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए चैनल के साथ बने रहे, वीडियोस को देखते रहे और इसी तरह से रोज़ाना प्रैक्टिस करते रहे।